देवास जिले की बागली में हो रही तेश बारिस के चलते तेहसिल के सभी नदी नाले उफान पर है वहीं पूरा छेतर जलमगन हो चुका है शनिवार की सुबद चार बजे से तेश बारिस का सिलसिला जारी है उसी के चलते सुबद 6 बजे से ही बागली तेसिल की गुनेरा गुनेरी की दोनों नदियां लगबग 5 घंटे तक उफान पर रही जिससे पुरा मार्ग बंद रहा साथ ही इंदोर बेतूल नेशनल हाइवे मार्ग उनसाहाट एस से निकली काली सिंदी नदी लगबग 2 घंटे तक उफान पर रही जिससे हाइवे मार्ग 2 घंटे तक बंद रहा जिसमें बड़ी संख्या में वहानों की लंबी लंबी कतारे लग गई हालक की हो रही बारिस से किसानों के चेहरों पर खुशी नजर आ रही है बागली से समवात तक रिपोर्ट नदी उफान पर आए थी कितने समय तक उफान पर रही हो और क्या स्तती रही हैं? हाँ इसकी जो साहयक नदिया जो काली सिंद में आगर मिलती है जिसे गुनरा गुनरी बेरी नदी और आसपास की जो भी नदिया आज सभी सुबह च्छे बजी से उफान पर है जिसके कारण काली सिंद नदी में यहाँ पानी का लेवल बड़ा है किसान को देखा जाए तो क्या पानी को बारिस को लेकर किसान काफी खुस है क्योंकि तिछले वर्स यहां काली सिंद में पानी भी नहीं आया था काफी वर्सा कम थी और इस वर्स किसानों के चेरों पर काफी खुसी का माहल देखा जा सकता है क्योंकि काफी लंबी खेच के बा